नमस्ते प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि आप अभी भी कोरोना संबंधित सावधानियों का अच्छे से पालन कर रहे होंगे। समय समय पर हाथ को साबुन व पानी से नियमित रूप से धोते होंगे और बाहर जाते समय मास्क ज़रूर लगाते होंगे। तो चलिए बढ़ते हैं हम आज की वर्कशीट की तरफ। आज दिन है वीरवार और तारीख है 28 जनवरी 2021। WORKSHEET NO. है 155। आज की वर्कशीट आपकी हिंदी की वर्कशीट है जिसका नाम है रचनात्मक लेखन। जी हाँ, ऐसी ही एक वर्कशीट आप पहले भी कर चुके हैं। तो प्यारे बच्चों, आज क्या है वर्कशीट में, आइए आज हम नीचे दिए गए चित्रों के अनुसार अपनी कल्पना से एक कहानी बनाएँ। आपकी मदद के लिए कहानी की शुरुआत के दो वाक्य और कुछ मुहावरे दिए गए हैं। इन वाक्यों, मुहावरों और चित्र की मदद से कहानी को पूरा करके अपनी कॉपी में लिखिए। चित्र के आगे एक खाली बॉक्स नंबर छः दिया गया है। इसमें आगे के घटनाक्रम का चित्र बनाइए और उसके बारे में दो वाक्य लिखिए। कहानी को अपनी पसंद का एक उपयुक्त नाम भी दीजिए। अपनी बनाई कहानी अपने परिवार के सदस्यों को भी सुनाइए। तो ये है आपकी आज की वर्कशीट। वर्कशीट में आपको पाँच चित्र दिए गए हैं जो कि इस कहानी की पूरी श्रृंखला को दिखा रहे हैं। आपको इन चित्रों की मदद से अपने मन से एक कहानी गढ़नी है और आखिर में छठे बॉक्स में इस कहानी का अगला चित्र बनाना है। आपको कहानी का नाम अपनी मर्जी से देना है और कहानी में कुछ मुहावरे जैसे कि पेट में चूहे दौड़ना यानी कि भूख लगना, एड़ी चोटी का जोर लगाना यानी कि किसी चीज़ को पाने के लिए बहुत मेहनत करना, अकल दौड़ाना यानी कि तरकीब लगाना, इन मुहावरों का प्रयोग करके कहानी को पूरा करना है। तो चलिए आपकी मदद के लिए कहानी में दो वाक्य पहले से दिए गए हैं। कहानी है एक मेंढक जिसका नाम आप अपनी मर्जी से रख सकते हैं। चलिए हमने रख लिया राजू, आप अपनी मर्जी से कोई नाम रख दीजिए। एक मेंढक जिसका नाम राजू है, राजू था, उसने बहुत ज़ोर से भूख लग रही थी। वह मच्छर व कीट पतंगों की तलाश में घर से निकला। फिर आगे क्या हुआ, इसे आप अपनी मर्जी से बढ़ाएँगे और कहानी को पूरा करेंगे। तो आज की वर्कशीट में आपको कहानी पूरी करनी है और कहानी का आखिरी चित्र भी बनाना है। इसी के साथ अभिभावकों के लिए ये सुझाव है कि वह अपने बच्चों को समझाएँ कि कभी-कभी काम करना कठिन लगता है, लग सकता है। ऐसे समय में हमें ये सोचकर और तरकीब लगाकर उस काम को आसानी से पूरा करने की कोशिश करनी चाहिए। जैसा कि हम इस कहानी में भी देख सकते हैं कि भूख लगी है और खाने के लिए तरह तरह के उपाय करने पड़ रहे हैं क्योंकि आसानी से तो खाना मिल नहीं रहा। तो चलिए, जीवन में ऐसे बहुत सारे काम होते हैं जो हमें लगता है कि बहुत मुश्किल है, लेकिन हमें उस समय घबराने और हताश होने की बजाय सोचना चाहिए कि कैसे उन कामों को किया जा सकता है जिससे कि हम सफलता हासिल कर सकें। यह है आपकी आज की वर्कशीट। लिखिए एक अच्छी सी कहानी। हम मिलेंगे कल, तब तक के लिए धन्यवाद।